Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं air Quality Index पे, क्योंकि हवा की क्वालिटी काफी खराब हो चुकी है। मुंबई और दिल्ली की हवा खतरनाक स्तर पर पहुंच गई है। मुंबई में 27 अक्टूबर को air Quality Index सुबह के 10 बजे 300 के पार पहुंच गया है, यानी कि ये बहुत खराब कैटेगरी है। इसके अलावा राजधानी दिल्ली में air Quality Index 27 अक्टूबर को दो सौ उनचास दर्ज किया गया, यानी राजधानी की हवा भी खराब कैटेगरी में पहुंच गई है। इसके अलावा दिल्ली से लगे नोएडा में air Quality Index 208 और गुरुग्राम में दो सौ बावन रिकॉर्ड किया गया, यानी इन दोनों शहरों में भी हवा खराब कैटेगरी में दर्ज की गई है। खराब air Quality के कारणों की अगर बात करें तो हरियाणा, पंजाब सहित देश के उत्तरी हिस्से में पराली जलाना अभी भी जारी है। इसके कारण दिल्ली, नोएडा, गुरुग्राम और आसपास के इलाकों में हवा में धुंध बढ़ रही है। इस साल अब तक 2500 से ज्यादा पराली जलाने के मामले सामने आ चुके हैं। हालांकि खेत में आग लगने की संख्या पिछले दो सालों की तुलना में बेहतर है। पंजाब सरकार ने राज्य में पराली जलाने के मामले में कमी बताई है। पंजाब सरकार ने आंकड़े जारी करते हुए बताया है कि 2022 की तुलना में 2023 में 15 सितंबर से 15 अक्टूबर के बीच पराली जलाने के मामले में तिरपन प्रतिशत की कमी आई है। इस पीरियड में पराली जलाने के मामले पाँच हजार सात सौ अट्ठानवे से घटकर सत्ताईस सौ चार हो गए हैं। वहीं हरियाणा सरकार ने अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा के हवाले से 25 और 26 अक्टूबर के दो नक्शे भी जारी किए हैं, जिसमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि हरियाणा में पराली जलाने के काफी मामले हैं। air Quality को मापने की अगर बात करें तो शून्य और 50 के बीच एक्यूआई को अच्छा समझा जाता है, इक्यावन और 100 के बीच में संतोषजनक, 101 और 200 के बीच में मध्यम, 201 और 300 के बीच में खराब, 301 और 400 के बीच में बेहद खराब और 401 से 500 के बीच में गंभीर श्रेणी में माना जाता है। ऐसे में हवा में सुधार करने के लिए दिल्ली की तरफ से काफी प्रयास भी किए जा रहे हैं। दिल्ली के पर्यावरण मंत्रालय ने बताया है कि दिल्ली और एनसीआर में ग्रैप टू के तहत कोयला और लकड़ी के उपयोग पर बैन, सीएनजी और इलेक्ट्रॉनिक बसों की ज्यादा ट्रिप, सड़कों की नियमित सफाई, पानी का छिड़काव और ट्रैफिक जाम लगने से रोकने से प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सकता है। Graded response action plan Delhi और नेशनल कैपिटल रीजन में प्रदूषण से निपटने के लिए बनाए गए नियमों और उपायों का एक दस्तावेज है।
चूंकि कई इलाकों में एक्यूआई 300 पार हो चुका है, जो गंभीर श्रेणी में आता है, तो दिल्ली में 19 अक्टूबर से ग्रैप का दूसरा चरण लागू किया गया है। बढ़ते प्रदूषण को रोकने के लिए दिल्ली में पटाखों पर बैन लगाया गया है। कोई भी शख्स पटाखे फोड़ता है तो दो सौ रुपए का जुर्माना है, वहीं उसे छह महीने की जेल की सजा भी हो सकती है। 2017 में पहली बार पटाखों की बिक्री पर पाबंदी लगाई गई थी। साल 2018 में ग्रीन पटाखे जलाने की अनुमति दी गई थी। इसी तरह 2019 में भी केवल ग्रीन पटाखों को दिवाली की इजाजत दी गई थी, जबकि साल 2020 और 2021 में पटाखों की खरीद बेच पर पूरी तरह से रोक की घोषणा की गई थी। वायु प्रदूषण का सेहत पर बहुत ही खराब असर होता है। वायु प्रदूषण के संपर्क में आने से हमें कई तरह की बीमारियां हो सकती हैं। वायु प्रदूषण से क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस की समस्या, अस्थमा का अटैक, फेफड़ों का कैंसर, फेफड़े में सूजन और जलन, न्यूमोनिया, बच्चों में बर्थ डिफेक्ट, दिल की बीमारी, ल्यूकेमिया, आंखों में जलन और गले में खराश या दर्द शामिल है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.